तो आज करेंगे एपी, ठीक है। एपी Arithmetic प्रोग्रेशन, और हिंदी में बोलते हैं समांतर श्रेणी, ठीक है। मैं हिंदी में से लिख रहा हूं, इसका कुछ मीनिंग भी है कि समांतर या Arithmetic प्रोग्रेशन क्या होता है। प्रोग्रेशन का मतलब क्या होता है? लगातार बढ़ना, है ना। तो एपी कब बनती है? जब आप सीरीज लोगे। तो सीरीज कुछ भी हो सकती है, जैसे कि मैंने कहा कि एक रोल नंबर ले लिया मैंने, वो बच्चे जो कि किसी कंपटीशन में सेलेक्ट हुए हैं वो रोल नंबर, तो मान लो वो रोल नंबर वन भी हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, फिर सिक्स भी हो सकता है, टेन भी हो सकता है, ट्वेल्व भी हो सकता है, इलेवन भी हो सकता है, ठीक है, ट्वेंटी भी हो सकता है, फिर हो सकता है कि फिफ्टी तक पहुंच जाए वो। तो आपको ये जो रोल नंबर मिले हैं ये ओनली सीरीज है, एपी नहीं है, ठीक है। फर्क क्या है इसमें? बिकॉज एपी के लिए एक ही शर्त है कि आपका जो ये, अ, टर्म्स हैं first second third fourth fifth, ये सारे टर्म्स में जो डिफरेंस है, ठीक है, जिसको हम कॉमन डिफरेंस बोलते हैं, वो सारे कॉमन डिफरेंस जो है वो इक्वल होने चाहिए। समझ आ रही ना आपको बात? तो ये है, तो ये इक्वल होगा तभी जाके ये एपी कहलाएगा, नहीं तो एपी नहीं है ये, ठीक है। तो इसको आप क्या कहोगे, श्रेणी या सीरीज बोलोगे? ये सीरीज है, एपी नहीं है। तो एपी बनने के लिए एक ही शर्त है कि या तो कोई नंबर ऐड हो रहा हो, मान लो कि एक डी नंबर है, ये डी नंबर या तो ऐड हो रहा हो या माइनस हो रहा हो, है ना, ऐड हो रहा हो या सब्ट्रैक्ट हो रहा हो, तभी आप कहोगे कि ये एपी है। फॉर एग्जांपल एक ले लो एपी two four six eight ten S चलते रहो, तो आप कहोगे ये सर एपी है। क्यों? क्योंकि दोनों में क्या डिफरेंस है, टू टू का। देखो समझ आया ना, टू टू का डिफरेंस है, इसलिए हम इसको कहेंगे कि ये एपी है, ठीक है। तो एपी का मतलब यही हुआ कि सबका कॉमन डिफरेंस निकालो, तो कॉमन डिफरेंस को हम डी से डिनोट करते हैं, ठीक है। कॉमन डिफरेंस, डिफरेंस शॉर्ट में लिख रहा हूं, कॉमन डिफरेंस को किससे डिनोट करते हैं, डी से। ये जितनी है ये सारी टर्म्स हैं और हर टर्म्स को कहा गया है first term, second term, fourth term, ठीक है। तो ये फर्स्ट टर्म है, तो फर्स्ट टर्म को हम डिनोट करते हैं ए से या ए वन से, समझ आया ना। ऐसे ही सेकंड टर्म को डिनोट करते हैं ए टू से, थर्ड को ए थ्री से, और एनथ टर्म को, एनथ समझते हो ना कि हमें नहीं पता कौन सी टर्म है, तो एनथ टर्म को डिनोट करते हैं ए एन से। बात समझ आई आपको? तो ये होता है एनथ टर्म। अब आप ये देखेंगे कि ये एपी बनी कैसे है। अगर एपी का अगर आप ध्यान से देखो तो ये जो एपी है, फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म कैसा बना कि आप ऐड कर रहे हैं, कितना ऐड कर रहे हैं, टू, तो टू प्लस टू फोर हो गया, फिर फोर में आपने टू ऐड किया सिक्स हो गया, फिर सिक्स में आपने एट, फिर इसमें ऐड किया फिर टेन हो गया, ऐसे ही चल रहा है ना। तो अगर आप इसको ध्यान से देखो तो ये पहला जो है टू बना है, अगला कैसे बना टू प्लस टू करके, इससे अगला कैसे बना, अगला टर्म, ये फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म ऐसे, थर्ड टर्म बना कि two plus two into two, यही बना है। नेक्स्ट टर्म फोर्थ टर्म कैसा बना, two plus two into three, समझ आ रहा है आपको कि three to six, six plus two eight, ऐसे ही बन रहा है ये। टेन कैसे बना देखो, फिफ्थ टर्म, फिफ्थ टर्म बनी है टू प्लस में two into four, four to eight, eight and two ten, समझ आ रहा है आपको? तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये तो डी है, सब में सेम है ना, डी देखो डी सब में सेम है, लेकिन ये टर्म जो चेंज हो रही है ये टू थ्री फोर, तो अगर देखो टू पर इसकी जो वैल्यू थी वो वन थी, थी ना, थ्री पर इसकी वैल्यू कितनी है टू, फोर पर इसकी वैल्यू थ्री आ रही है, फाइव पर फोर आ रही है, तो सिक्स पर कितनी आएगी फाइव आएगी, एक कम आएगी। तो अगर आप एनथ टर्म का फॉर्मूला निकालोगे तो ये तो है ए, तो ये ए प्लस में ये जो फोर है ये फाइव से कम है, तो इसका मतलब क्या है कि अगर एन ले रहे हो तो एन से एक कम लोगे, एन माइनस वन, और इंटू क्या है ये डी है तो इंटू डी, तो एनथ टर्म का फॉर्मूला बना A, A N equals to A plus N minus one into D, ये एनथ टर्म का फॉर्मूला है। अब एनथ टर्म के फॉर्मूला में खास बात की कभी-कभी लास्ट टर्म भी बोलता है, लास्ट टर्म, तो लास्ट टर्म का मतलब ये होता है एनथ टर्म। तो जैसा कि अगर मैं एक एपी बना दूं two four six eight ten और अप टू कर दूं मैं हंड्रेड, तो हंड्रेड हमारी क्या है लास्ट टर्म है, समझ आया ना आपको? जब ऐसा गिवन हो तो, नहीं तो अगर ऐसा है तो इसका मतलब क्या है कि सीरीज लगातार चल रही है, लगातार कहीं रुकेगी नहीं, लगातार चल रही है, समझ आया ना आपको? तो ये है, तो लास्ट टर्म का मतलब होता है ए एन। बात समझ आई आपको? इसके बाद अब कई बार क्वेश्चंस में वो साथ साथ लिखते रहना, क्यों मिटाता रहूंगा मैं। कभी कभी अगर वो क्वेश्चन में बोले कि which term, ठीक है, क्वेश्चन में कहे which term या कहे how many terms, how many terms, इसका मतलब ये होगा कि आपको इन दोनों कंडीशन में ही क्या निकालना है, ए एन से आपको निकालना है एन। समझ आया ना आपको? ए एन आप पुट करेंगे फॉर्मूला और ए एन आपको पता ही है, ए एन से आप क्या निकालोगे, एन निकालोगे। समझ आई ना बात? किस कंडीशन में, जब वो बोले which term या how many terms, ठीक है, how many terms ये बोल दे कि कितनी टर्म्स हैं इसमें। अब जैसे मैं एक एग्जांपल लेके चलता हूं कि चलो यही लेके चलते हैं, एक एपी है टू फोर सिक्स और मान लेते हैं कि हम पहुंच गए सिक्सटीन तक, तो मैं पूछूँगा कि सिक्सटीन कौन सी टर्म है, ठीक है, सिक्सटीन कौन सी टर्म है, तो आपको तो पता नहीं। अगर आप वैसे काउंट करो तो उंगली पे काउंट कर सकते हो, इजी है भाई। दो, चार, छह, आठ, दस, ठीक है, बारह, चौदह और सोलह। इसका मतलब ये है कि छह दो आठ, आठवीं टर्म है ये। ये तो हमने काउंटिंग की है ऐसे करके, इससे कैसे निकाला। अभी तो चलो ये उंगली पर चल जा रहा है, ऐसे चलते हुए अगर मैं मान लो कि एक हजार लिख दूं, फिर कैसे काउंट करोगे, है ना, फिर तो मुश्किल हो जाएगा। तो इसके लिए आप सीधे से फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले आपको पहचानना होता है कि इसमें ए क्या है, तो ए है टू और डी जो है इसमें से ये माइनस कर दो तो फोर में से टू गया तो टू आया। आपको पता ये कोई, कोई टर्म आपको पता ही नहीं है, जब पता ही नहीं इसका मतलब क्या है, ये ए एन टर्म है, तो ये क्या है सिक्सटीन। ए एन का फॉर्मूला आपको पता ही है, A plus N minus one into D equals to sixteen. A की वैल्यू पुट कर दो, two plus N minus one into D, फिर ये टू आ गया, ये सिक्सटीन आ गया, तो N minus one into two, sixteen में से टू गया, कितना बचा फोर्टीन, और एन माइनस वन ये टू मल्टीप्लाई ये डिवाइड में आ जाएगा, तो फोर्टीन डिवाइड बाय टू ये आ जाएगा सेवन। तो जो एन की वैल्यू आएगी ये माइनस का इधर जाके प्लस का, तो सेवन प्लस वन एट। तो इसका मतलब कि जो सिक्सटीन है वो कौन सी टर्म है, एट्थ टर्म है। जैसे कि ये first term, second term, third term बीच में गायब हो गई, ये कौन सी टर्म, समझ आया ना आपको। तो ऐसा क्वेश्चन एक आ सकता है, ठीक है, which term, समझ आया आपको कि कौन सी टर्म है। अब ये पूछ सकता है how many terms in AP, तो क्वेश्चन यही है सेम टू सेम। अगर पूछ ले कि दो चार छह ऐसा ल-, लगातार चल रहा है, वो, अ, फिफ्टी पे आ गया मान लो, ठीक है, तो how many terms in this AP या गिवन एपी, तो इस एपी में कितनी टर्म्स हैं। तो अगर आप उंगलियों से काउंट करो तो शायद दिक्कत हो जाए आपको, ठीक है। लेकिन कभी याद रखना, वैसे मैं डायरेक्ट आंसर इसका बता रहा हूं कि अगर वो दो वाली एपी आ जाए, दो वाली एपी आ जाए, आपको लास्ट टर्म पता है, तो बस कुछ मत करो। अगर दो का टेबल चल रहा है, दो चार छह चल रही है ना, अगर दो की टेबल चल रही है, डिफरेंस दो दो का है और दो की ही टेबल चल रही है, स्टार्टिंग में दो से होना चाहिए, ठीक है। तो आप क्या करो, सीधे सीधे इसको दो से डिवाइड कर दो, उतनी टर्म्स है, ठीक है। तो दो से डिवाइड करो, कितनी टर्म्स हो गई, पच्चीस टर्म्स इसके अंदर। अब फॉर्मूले से निकाल के देख लेते हैं एक बार। ए भी पता है और डी भी पता है, ठीक है, बस ए एन कितना है, फिफ्टी है ना। मैं डायरेक्ट कर रहा हूं क्योंकि वन मार्क्स में टाइम नहीं होता, इसीलिए ए एन डायरेक्ट पुट करेंगे। Two plus N minus one into D equals to fifty. बात समझ आई ना आपको? कोई ए और डी लेट करने की कोई जरूरत नहीं है, कोई निकालने की आवश्यकता नहीं है, बस डायरेक्ट फॉर्मूला पुट कर दो। तो एन माइनस वन ये हो गया, फिफ्टी में से टू गया, कितना बचा, 48 बचा ना, ठीक है। और n minus one equals to forty eight divide by two, कितना हुआ? 24 हुआ, ठीक है। और उसके बाद एन की वैल्यू कितनी आई? 24 प्लस 1 25, ये आया, ठीक है। अभी तक ये लॉन्ग मेथड चल रहा है, अभी मैं आपको शॉर्ट मेथड बताऊंगा कि अगर एमसीक्यूज में ऐसे क्वेश्चन आ जाए, पूछ ले how many terms या which term, ठीक है, ये कौन सी टर्म है, तो ऐसी कंडीशन में, ठीक है, ऐसी कंडीशन में हम डायरेक्ट कैसे कर लें इस चीज को, ठीक है। इसके लिए एक फॉर्मूला मैं बना रहा हूँ, ठीक है, फिर उससे करेंगे। आप देखो कर लिया आपने, अब देखो डायरेक्ट मैं बना रहा हूँ, कैसे करें इसको। आपको लास्ट टर्म या एन पता है, ठीक है, तो ए एन में से सबसे पहले ए माइनस करना है आपको, ठीक है, ए माइनस करना है, फिर आपको डी से डिवाइड करना है और प्लस वन करना है, ठीक है। अब इजी है, कुछ नहीं है, आपको ए पता है और ये पता है, ठीक है, ए भी पता है और डी भी पता है। तो सबसे पहले लास्ट टर्म देखो, ए एन टर्म पता है ना, तो 50 में से कितना माइनस करें, 2 माइनस कर दो, ठीक है, 2 माइनस करने के बाद डिवाइड किससे करो भाई, डिफरेंस कितने का है, 2 का है, और प्लस 1 कर दो, तो 48 डिवाइड बाय 2, 24 प्लस 1 25, डायरेक्ट। अब जैसे एक और लेते हैं हम एपी 1 4 7 10, ठीक है, ऐसा चलता रहा, कितने कितने डिफरेंस आ रहा है, ठीक है, ये आ रहा है। अब मान लो कि ये आ गया, ये टर्म आ गई, ठीक है, 22, ये कौन सी टर्म है, तो आपको पता है ए की वैल्यू पता है और डी की वैल्यू पता है, तो सबसे पहले क्या माइनस करते हैं, ए माइनस करते हैं ना, तो 22 में से एक घटा देंगे, सो, ठीक है, तो कितना आया, 21 आया, 21 को उसके कॉमन डिफरेंस से डिवाइड करेंगे, कितना आया, 7 आया, और 7 में एक ऐड कर दो 8, तो कौन सी टर्म हुई है, 8। इजी है, इसको इससे माइनस कर दो, जो डिफरेंस है उससे डिवाइड कर दो और एक ज्यादा कर दो, बस, इजी है ना। लेकिन हाँ, इसके लिए प्रैक्टिस सही होती है। एक तो तरीका ये होता है कि आप डायरेक्ट कर लो, ठीक है, मैं ये तरीका बता रहा हूं ताकि आप एमसीक्यूज में कर सको, ठीक है। ये एमसीक्यूज के लिए तरीका होता है कि जो टर्म आपको पता है इसको इससे पहले माइनस करो, जो डिफरेंस उससे डिवाइड करो और एक ज्यादा कर दो। बात समझ आई? अब एक और देखो, ये आ गया 625 मैंने दे दिया, ठीक है। अब 625 इसके इस एपी के अंदर कितनी टर्म्स हैं, ठीक है, तो करो एक बार जल्दी से निकाल के देखो। कई बच्चे तो दिमाग में भी कर सकते हैं।
तो सबसे पहले 625 में से 5 घटाया, 620, और 620 को 5 से डिवाइड किया तो कितना आया, 124 आया, और एक ज्यादा कर दो बस, 125। इजी है ना, अब कोई कैलकुलेशन जरूरत ही नहीं है, है ना। सीधा मैंने बता दिया, ये इससे घटा दो और इससे डिवाइड करके एक ज्यादा कर दो, यही तरीका होता है, ठीक है। बोर्ड में जब भी आप सॉल्व करेंगे तो, लेकिन ज्यादातर बच्चे भूल जाते हैं, ठीक है, क्यों कंफ्यूज हो जाएंगे। अगर कंफ्यूज हो रहे हो तो मैं कहूंगा कि एक काम करो, डायरेक्ट वही मेथड लगाओ, ठीक है। ये मत आना इसके ऊपर, नहीं फिर आप खाम खाम परेशान हो जाओगे। ये उनके लिए है जो अच्छी तरह याद रख सकते हैं सारी चीजें, ठीक है। ये कंपटीशन लेवल की बात होती है। कंपटीशन लेवल में क्या कि अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, और उसमें ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो आप बोर्ड के तरीके से तो करोगे नहीं, है ना। बोर्ड में तो बस परेशान हो जाओ कर करके। तो इसके लिए ये तरीका बनाया गया है कि भाई सीधे इसको इससे माइनस कर दो, जो आए इसको डिफरेंस से डिवाइड कर दो और एक ज्यादा कर दो, बस। समझ आया आप सबको, ठीक है। हाँ, हालांकि कई बच्चों को ये जल्दी आसान लग रहा होगा, ये जल्दी समझ आ रहा होगा कि सर इसमें से ये घटाया, जितना डिफरेंस डिवाइड किया एक ज्यादा कर दिया, है ना। बात वही है, बस मैंने वो फॉर्मूला ना चेंज कर दिया, फॉर्मूला वही है, कुछ नया नहीं सिखा रहा मैं आपको, ठीक है। बस इसका प्रयोग करना आना चाहिए आपको, कुछ भी नया नहीं बताया जा रहा मेरे माध्यम से, ठीक है। ये एन की वैल्यू निकालने का फॉर्मूला है, ना समझ आए तो आप समझ लो। देखो कि एन का फॉर्मूला कैसे बनाइए, आपको सबको मालूम है कि a plus n minus one into D कितना होता है, ए एन होता है ना, होता है। तो n minus one into D, A N, इनमें से क्या माइनस होगा, ए माइनस होगा, ठीक है। इसके बाद n minus one into D, तो ये आ जाएगा डिवाइड में, तो a n minus a divide by D. फिर ये जो है प्लस, ये जो माइनस का वन है इधर जाके प्लस का वन, तो प्लस का वन, तो वही बन गया ना फॉर्मूला कि एन टर्म निकालने के लिए ये तरीका होता है, ठीक है। तो ये करने की आवश्यकता नहीं है, बस मैं बता रहा हूँ कहाँ से बना ये फॉर्मूला। बात समझ आई आपको? ऐसे क्वेश्चन कर लोगे। इसके बाद अब ज्यादातर कभी-कभी क्वेश्चन आता है, अब वो पूछ लेता है how many numbers. अब वो नंबर में ऑप्शन देगा, आपको कहेगा कि कौन से नंबर, वन डिजिट वाले, टू डिजिट वाले, थ्री डिजिट वाले, ठीक है। तो मान लेते हैं कि अगर क्वेश्चन दे दिया कि दो डिजिट वाले कितने ऐसे जो नंबर हैं जो कि प्रॉपरली फाइव से डिवाइड हैं, ऐसा पूछ लिया उसने, ठीक है। How many two digit number are Which are divisible by five या which are multiple of five multiple of five या डिविजिबल बाय फाइव ठीक है? तो इसका मतलब ये हुआ कि चाहे डिवाइड हो जाए या मल्टीपल हो जाए, या मल्टीपल हो, या पाँच के टेबल में आ जाए तो ऐसे कितने नंबर होंगे? तो सबसे पहले two digit number two digit का मतलब ये हुआ कि वो कितने डिजिट कहाँ से चालू होते हैं हमें मालूम होना चाहिए। तो टू डिजिट कहाँ चालू होते हैं? टेन से चालू होते हैं। समझ आ रहा है ना आपको? तो टेन से चालू होते हैं और लास्ट कहाँ तक पहुँचते हैं? बोलो। 99 ये तो रहे टू डिजिट नंबर। इनमें से अब आपको मल्टीपल ऑफ़ फाइव निकालना है, जो कि पाँच के टेबल में आते हैं। तो पहला तो टेन तो आता ही है, फिर फिफ्टीन आता है, फिर ट्वेंटी अप टू ले जाओ, नाइनटी नाइन नहीं आता, लास्ट नाइनटी फाइव आएगा। समझ आया सबको? तो अब आपको पता चल गया, ये भी पता चल गया, डिफरेंस भी पता है और लास्ट टर्म भी पता है। निकाल सकते हो? निकाल लो एन। क्या करोगे? पाँच दस घटाओ, कितना है? नब्बे? नहीं, नब्बे सॉरी नहीं, पिचासी आया, पिचासी में से फिर डिवाइड करना है आपको कितना? पाँच। तो पिचासी डिवाइड बाय पाँच कितना हो गया? सत्रह अठारह। आंसर बता रहे हो या अठारह आएगा? ठीक है, आंसर अठारह। तो मतलब कितनी टर्म्स हो गई? अठारह। अठारह ऐसे नंबर मिलेंगे आपको दस और निन्यानवे के बीच में, जो कि किससे डिवाइड है? पाँच से डिवाइड है। समझ आ रहा है ना आपको? ये है, कितना इजी हो गया देखो। अब ऐसे निकालो, चलो वो नंबर निकालने, दो डिजिट नंबर ही है ऑप्शन में, और आपको निकालना है तीन से डिविजिबल नंबर या तीन के पहाड़े में आने वाले नंबर जो तीन के टेबल में आते हैं। तो पहले एपी बना लो फटाफट, है ना, कि दस तो आता ही नहीं है, ग्यारह भी नहीं आता, तो पहला कौन सा मिलेगा आपको? बारह, है ना। तो बारह बारह तीन पंद्रह, फिर पंद्रह तीन अठारह, और लास्ट नंबर कौन सा होगा? निन्यानवे तो होता ही है डिवाइड, है ना, तो निन्यानवे लास्ट हो गया। अब कर लो फटाफट, तीस आया ना, ठीक है। इजी वे वे में करोगे तो आप तुरंत बता दोगे, टाइम नहीं लगेगा। क्वेश्चन पढ़े हुए बता दोगे हाँ सर ने तो ऐसा बताया था। मैं ये नहीं करा कि जो मैं एग्जाम ले रहा हूं उसमें करो परफॉर्मेंस, चलो वो तो बात अलग है। जब बोर्ड में जाओगे ना ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। आप पढ़ोगे तुरंत याद आएगा सर ने ऐसा ऐसा बताया था, ये यही पूछ रहा है, बस आपको लॉन्ग मेथड करने की जरूरत ही नहीं है। तुरंत एपी बनाओ और जैसा मैंने बता रखा है उसमें से एक घटा के उससे डिवाइड करके और एक ज्यादा कर दो तो आपको टोटल नंबर पता चल जाएगा, ठीक है। ऐसे बताना आपको। अब आते हैं जो जो कि मल्टीपल ऑफ टू है, मल्टीपल ऑफ टू है, हाँ, दो डिजिट नंबर को लेके चलना है और दो की टेबल में जो आते हैं कितने ऐसे नंबर होंगे जो कि सौ और निन्यानवे के बीच में है, जो कि दो से डिवाइड होते हैं।
पहले हम एपी बना लें। सुनो टेन तो आएगा ही ट्वेल्व भी आएगा फोर्टीन भी आएगा लास्ट कितना आएगा? नाइनटी एट आएगा। कर लो अंठानवे में से दस घटाओ, कितना आया? एटी एट आया। डिवाइड बाय क्या? टू काट लो इसको फोर्टी फोर और एक ज़्यादा कर दो। तो पैंतालीस ऐसे नंबर हैं जो कि डिवाइड है टू से और टू डिजिट के हैं। अब थोड़ा सा रेंज बढ़ाते हैं, हम करते हैं थ्री डिजिट नंबर, ठीक है? तो मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, how many three digit number are multiple of three? Multiple of three मतलब कि किससे डिवाइड है? तीन से डिवाइड है या तीन के पहाड़े में आते हैं? मल्टीपल ऑफ़ थ्री। लेकिन याद करो इस बार मैंने बोला थ्री डिजिट नंबर, तो पहली बात आपको सोचना पड़ेगा कि कहाँ से चालू हो जाएँगे। तो थ्री डिजिट नंबर जो है हंड्रेड से चालू होते हैं और कहाँ पे खत्म होते हैं? यहाँ पे। अब इसके बीच में आप एपी बनाओगे तो एपी क्या बनेगी, जो कि किससे डिवाइड है? थ्री से। तो थ्री वाला हंड्रेड होगा नहीं, एक सौ एक होगा क्या? नहीं होगा। एक सौ दो, एक सौ दो होगा, तो एक सौ दो होगा मान लो, एक सौ दो। उसके बाद तीन और ऐड करो, कितना होगा? एक सौ पांच, फिर एक सौ आठ, लास्ट वाला कौन सा होगा? होगा ना ये? ठीक है, समझ आया आप सबको? ठीक है, तो ऐसा है। तो क्या ये हार्ड है? इजी है, ठीक है, बस समझने का फेर होता है सब कुछ। अब एक स्टेप थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। अगर कोई नंबर एपी में है, ठीक है, अगर कोई नंबर एपी में आ जाए और कहते हैं कि ये तीनों नंबर एपी में है या चारों नंबर एपी में है, तो find the value of x. For example, अगर मान लो ठीक है, बड़ा इजी क्वेश्चन है। क्या दिया कि देयर आर थ्री नंबर्स, ये तीन नंबर है, टू है, हमें नहीं पता ये कौन सा नंबर है, लेकिन ये पता है ये तीनों एपी में है, ठीक है, तीनों एपी में, तो find the value of x, ठीक है। तो क्या कर सकते हो, आपको मालूम है कि अगर एपी में है तो कंडीशन ये है कि इन दोनों का कॉमन डिफरेंस और इन दोनों का कॉमन डिफरेंस क्या होगा, बराबर होगा ना, तो दोनों का कॉमन डिफरेंस बराबर हो जाएगा। इसका मतलब कि पहले डिफरेंस निकाल लो, तो x प्लस वन माइनस में टू इक्वल होगा सिक्सटीन माइनस में x प्लस वन। समझ आ रहा है आपको? अब देखो वन माइनस टू कितना हुआ, माइनस का वन, सिक्सटीन माइनस का x और माइनस का वन, तो फाइनली हुआ x माइनस वन और सिक्सटीन में से वन गया तो कितना, फिफ्टीन माइनस एक्स। आया समझ आपको? तो माइनस एक्स इधर ले आओ तो हो गया प्लस का एक्स, तो एक्स प्लस एक्स कितना हो गया टू एक्स, और फिफ्टीन और वन कितना हो गया सिक्सटीन, तो एक्स कितना हो गया डिवाइड बाय टू आ गया एट, तो एक्स की वैल्यू क्या हुई एट, तो यहाँ पे कौन सा नंबर आना चाहिए एट प्लस वन नाइन, तो यहाँ पे नाइन आना चाहिए। आया समझ आपको? ये है। अगर वो कहे फाइंड एक्स तो आपको एक्स निकालना है, और कहे, कहे कि फाइंड द नंबर तो नंबर जो भी है, समझ आया आपको? ये है। मैं आपको बता रहा हूं इतने चांसेस होते हैं पेपर में, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। फिर आगे देखेंगे, क्लास यहीं तक है, ठीक है।